तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही कमाल की एक ऐप के अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि आपको आपके samsung galaxy में फ्री मतलब पहले से ही प्री इंस्टॉल रहती है। बहुत ही कमाल का ये ऐप है। इस ऐप का नाम है samsung internet browser. तो जैसा कि आपको पता होगा, ये इंटरनेट ब्राउज़र आपको samsung की तरफ से मिलता है और इसके अंदर बहुत सारे इनबिल्ट features रहते हैं गूगल क्रोम के अलावा, बट ये samsung का रहता है। दोस्तों उसके अंदर एक नया अपडेट आया, नया अपडेट कमाल के एक नया फीचर उसमें ऐड ऑन किया गया जो कि मुझे डेफिनेटली बहुत शानदार लगा। क्या ये नया फीचर है, कैसे यूज करेंगे, सारी डिटेल मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। पहले चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक भी फॉलो कर लेना। चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ samsung internet app के कमाल के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए आपको चले जाना है सबसे पहले अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर पे। गैलेक्सी स्टोर पे जाने के बाद वहाँ पर आपको अपडेट्स वाले सेक्शन में चले जाना है। जैसे आप अपडेट्स वाले सेक्शन में जाएंगे तो आप देखेंगे आपको एक नया अपडेट मिल रहा होगा samsung internet browser का, जो कि आपके अंदर मोबाइल में प्री इंस्टॉल्ड रहता है। इसका एक और वर्जन होता है samsung internet बीटा, तो हम बीटा की बात नहीं करेंगे, बीटा में तो वो फीचर पहले ही आ चुका था, बट आज फाइनली ये, तो हम बीटा की बात नहीं करेंगे, बीटा में फीचर तो पहले ही आ चुका था, अभी नॉर्मल वर्जन पे भी आ रहा है। अब बात करें नए फीचर की, क्या है इसमें एक नया फीचर दे दिया गया, support screenshot in secured mode. आप सिक्योर्ड मोड के अंदर जाके स्क्रीनशॉट को वहां पर कैप्चर कर पाएंगे। और आप देखेंगे इस अपडेट को लोड किया गया तीन जनवरी तीन जुलाई 2024 को। इसका अपडेट साइज है वन फोर सिक्स एम बी का, जिसका वर्जन नंबर है twenty six zero zero point fifty two. अब पहले मैं अपडेट होने से पहले आपको बता दूं कि ये फीचर एक्चुअल में काम कैसे करेगा और पहले में है कि नहीं। तो मैंने अभी अपडेट नहीं करा है। अपडेट करने से मैंने samsung internet browser खोल लिया, यहाँ पर प्लस पे गया, यहाँ पर मैंने सीक्रेट मोड खोल लिया, ठीक है। और अगर मैं सीक्रेट मोड में कोई भी स्क्रीनशॉट लेने की कोशिश करता हूँ तो वहाँ पर नीचे एरर आया था, the app does not allow screenshot. आप देखेंगे जैसे ही मैं यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेने की कोशिश करूँगा वो एरर दे देगा, this app does not allow screenshot. और यहाँ पर अगर आप सेटिंग्स पे जाके देखेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन भी मिलता है, पर आप देखेंगे सिक्योर मोड में यहाँ पर वो ऑप्शन नहीं दे रहा है स्क्रीनशॉट वाला भी, आप देख सकते हैं स्क्रीनशॉट वाला ऑप्शन अभी इसमें नहीं दिया गया है। अब मैं कर लेता हूँ इसको अपडेट, फिर मैं आपको बताता हूँ। लाइक मैं यहाँ पर आगे अपडेट कर लेता हूँ। फिर अपडेट करने के बाद जब आप खोलेंगे तो वहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा turn on screenshot in secure mode, तो आप सिक्योर मोड के अंदर स्क्रीनशॉट को कैप्चर कर पाएंगे। तो पहले होने देते हैं इसको अपडेट। तो फाइनली दोस्तों ये हो चुका है अपडेट। अपडेट करने के बाद आपको इसको कर लेना है ओपन। जैसे आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर ये नॉर्मली ओपन हो जाएगा और मैं इसको सिक्योर मोड पर मैंने इसको ओपन कर लेता हूँ। टर्न ऑन, यहाँ पर मैं आ गया, तो मैंने इसको सिक्योर मोड में ओपन कर लिया। अब सिक्योर मोड में आने के बाद मैं जब स्क्रीनशॉट लूंगा तो अभी भी एरर दे रहा है, अभी भी एरर नहीं दे रहा, अभी भी एरर दे रहा है कि आप इसको नहीं कर सकते। तो उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे जाने के बाद जैसे मैं सेटिंग्स पे जाना है, सेटिंग्स पे जाने के बाद यहाँ पर ऊपर की तरफ आएंगे, यहाँ पर मिलेगा आपको यूजफुल फीचर में नीचे जाना है, यहाँ जाना है प्रपोजल ब्राउजिंग डेटा में एंड then यहाँ जाना है सिक्योर मोड सेटिंग में। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक नया ऑप्शन मिल जाएगा allow screenshot in secured mode करके, ये आपको दिख रहा होगा अलाउ सिक्योर्ड स्क्रीनशॉट इन मोड। आप इसको मैनुअली अलाउ मतलब मैनुअली इसको इनेबल और डिसेबल कर सकते हैं। अब मैं इसमें जब भी स्क्रीनशॉट लूंगा तो आप देखेंगे ये अब स्क्रीनशॉट लेने लगे। जैसे मैं बैक आ गया हूँ, जैसे मैं बैक आ गया हूँ, अब मैं स्क्रीनशॉट लूंगा, ये मैं स्क्रीनशॉट लूंगा, अब ये तो आप देखेंगे अब स्क्रीनशॉट कैप्चर हो चुका है। अब ये स्क्रीनशॉट कैप्चर हो चुका है। तो इस तरीके से ये फीचर काम करता है और इसमें कुछ बग्स को फिक्स आउट किया गया है। इसके अलावा भी इस ऐप में बहुत सारे हिडन, हिडन features हैं जिसके बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, फिर भी आपको एक बार बता देता हूँ। लाइक यहाँ पर अगर आप सेटिंग्स पर जाएंगे तो आप बैकग्राउंड में म्यूजिक को प्ले कर सकते हैं। इसके अंदर मैं बैकग्राउंड म्यूजिक प्ले करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर जाएंगे एडवांस में या यूजफुल फीचर में तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा बैकग्राउंड प्ले। तो आप जैसे ही इसके अंदर कोई भी यूट्यूब या वीडियो या कोई भी मैं ऑनलाइन म्यूजिक चलाते हैं उसके बाद इसको ऑन कर देंगे, चाहे ब्राउजर को ऑफ भी कर देंगे तो भी आपका बैकग्राउंड में वो वीडियो या जो भी आपने प्ले करा वो प्ले होता रहेगा। तो बहुत शानदार ये ऐप है यार, मतलब मुझे तो रियल में बहुत अच्छी लगती है और मैं इसको बहुत यूज़ करता हूँ। मैं आपको दिखाऊं मेरे पास कितनी सारी टैब्स खुली है, तो सारी टैब्स मैं इसमें samsung internet browser में करता हूँ और जो जो मुझे टैब इंपॉर्टेंट लगती है मैं एक एक करके उनको चेक करता जाता हूँ। तो ये मुझे डेफिनेटली बहुत शानदार फीचर लगा। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी नई अपडेट्स के लिए चैनल को Subscribe कीजिएगा। Thank you so much. दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें और आपको लगता है कुछ कमी है मेरी वीडियो में तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम फेसबुक पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी फॉलो कर लेना। Thank you so much.